धरना बताओ कि पुलिस प्रशासन यहाँ का। जब भी आ जाएँगे जब बताएँगे हम।
किसी अधिकारी से बात हुई आपकी?
हमारी किसी नहीं हम तो यहाँ कोतवाली में बैठे भाई टेंट लगाओगे अब यहाँ पे। आ जाएँगे बहुत मामले हैं तो यहाँ पे बैठ गए तो और भी मामले हैं वे भी सोल्व हो जाएँगे।
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. राकेश टिकैत एक बार फिर धरने पर बैठ गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। 378 दिन धरने पर बैठने के बाद तीनों किसान बिल वापस करवाने के बाद एक बार फिर राकेश टिकैत ने भाजपा सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बड़ी मुश्किल से सरकार ने चुनाव हो, शुरू होने से पहले इसका निपटारा किया था, तीनों किसान बिल वापस लिए गए थे, लेकिन अब चुनाव खत्म होते ही फिर से राकेश टिकैत ने सरकार के खिलाफ मोर्चा बंदी कर दी है और धरने पर बैठ गए हैं। क्या है उनकी मांगे और किन मांगों को लेकर राकेश टिकैत एक बार फिर से अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ गए हैं? क्या कुछ हो रहा है, कहाँ बैठे हैं राकेश टिकैत, हम आपको सब कुछ बताएँगे। इस रिपोर्ट को ध्यान से देखिए। जैसा कि आप जानते हैं कि तीनों किसान बिल को लेकर राकेश टिकैत ने किसान आंदोलन किया था, काफी बड़ा आंदोलन हुआ था। दिल्ली के बॉर्डर्स पर किसान जमे हुए थे, डटे हुए थे अपनी मांगों को लेकर। तो वहीं अब पुलिस स्टेशन को धरना स्थल बनाया गया है। जी हाँ, जिस तरीके से बॉर्डर्स पर पक्के घर बनवाए गए थे, उस त-, उसी, उसी तर्ज पर, उसी तरीके से अब पुलिस स्टेशन में टेंट लगवाया जा रहा है और राकेश टिकैत धरने पर बैठ गए हैं। क्या है पूरा मामला, हम आपको बताते हैं। एबीपी की खबर है, देखिए क्या लिखा है इसमें। लिखा है कि मुजफ्फरनगर न्यूज़ कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी के विरोध में फिर धरने पर बैठे राकेश टिकैत, प्रशासन पर लगाया ये बड़ा आरोप। तो आरोपों के साथ, कई आरोपों के साथ राकेश टिकैत धरने पर बैठ गए हैं। क्या है वो आरोप? वो राकेश टिकैत कह रहे हैं कि किसानों को दबाया जा रहा है, 20 लोगों को बेबुनियादी तर्ज पर गिरफ्तार कर लिया गया है, हमें टारगेट किया जा रहा है और जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उन्हें रिहा किया जाए। इन मांगों के साथ, इन आरोपों के साथ राकेश टिकैत ने भाजपा सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है, आंदोलन जारी कर दिया है। और क्या है पूरा मामला हम आपको बताते हैं, जिसे लेकर भाजपा सरकार के हाथ पैर फूल गए हैं, वो मामला हम आपको बताते हैं। राकेश टिकैत के धरने से कैसे परेशान हो गए हैं भाजपा, ये हम आपको बताते हैं। क्या है पूरा मामला सुनिए कि जिला अस्पताल है मुजफ्फरनगर में, जिला अस्पताल के चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर बाबू राम ने आरोप लगाया है। उनका कहना है कि दो गुटों के लोग अस्पताल आए थे, जब एक ग्रुप की मेडिकल जांच की जा रही थी तो भारतीय किसान यूनियन कार्यकर्ता दूसरे समूह की जांच करने की मांग करने लगे।
अस्पताल में हिंसक झड़प की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची और स्थिति को नियंत्रित किया गया। तो ये तो हुआ जिला अस्पताल का आरोप। जिला अस्पताल की तरफ से जो बयान आया है जिसके तहत 20 भारत लोगों को भारतीय किसान यूनियन से जुड़े कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया, ये मामला है। लेकिन ये आरोप बता रहे हैं राकेश टिकैत, दब दब दबाव बता रहे हैं राकेश टिकैत, कह रहे हैं उनको टारगेट किया जा रहा है। चुनाव के बाद किस तरीके से टारगेट किया जा रहा है, जब चुनाव जीत चुकी है भारतीय जनता पार्टी तो उन्हें टारगेट किया जा रहा है। क्या कुछ कह रहे हैं अखिलेश राकेश टिकैत, आप सुन लीजिए।
रात दबी से भी दी गई है पुलिस की।
अस्पताल के आरोप हैं वो बिल्कुल बेबुनियादी हैं। जिन लड़कों को, जिन कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया है उन्हें घर से गिरफ्तार किया गया है, किसी तरीके की कोई झड़प नहीं हुई है। और जब 10 लोग एक जगह जाते हैं तो स्टूल गिर जाता है, स्टूल गिरने को झड़प नहीं कहा जा सकता है। लड़कों को गिरफ्तार किया गया है, जो कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया है वो उनके घर से गिरफ्तार किया गया है। और अगर कोई कि, किसी तरीके की इसका संशय है तो उन पर मुकदमा चलाना चाहिए, इस तरीके से जेल में नहीं भरना चाहिए और मेडिकल जांच भी करवानी चाहिए। ये राकेश टिकैत की मांग है। इसी मा, इन्हीं मांगों के साथ राकेश टिकैत ने पुलिस स्टेशन में धरना शुरू कर दिया है। इसके इतर राकेश टिकैत ने लखीमपुर का भी मामला उठाया है। उनका कहना है कि जो लखीमपुर भी तो हम नहीं जा पा रहे हैं, इसलिए यहीं से धरना करेंगे, यहीं पर टेंट लगेगा और यहीं पर अनिश्चितकालीन के लिए बैठेंगे। और ये धरना कब खत्म होगा हम नहीं बता सकते, जब ये मांगे पूरी होंगी तब खत्म होगा। लखीमपुर में क्या हुआ था, जिस तरीके से किसानों को मार दिया गया था और मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा टेनी को रिहा कर दिया जा चुका है। इसको लेकर किसान काफी ज्यादा नाराज हैं, राकेश टिकैत काफी ज्यादा नाराज हैं। राकेश टिकैत का कहना है कि जब पंद्रह दिन में रिहाई दे दी जाती है मुख्य आरोपी को तो दूसरे लोग जो गिरफ्तार किए गए हैं, वहां पर जो झड़प हुई थी, जब किसान मरे थे वहां पर जो किसान गिरफ्तार किए गए हैं उन लोगों को रिहा क्यों नहीं किया जा रहा है। बता दें कि काफी हल्की धाराओं में किसानों को लखीमपुर मामले में गिरफ्तार किया गया है, लेकिन जो मुख्य आरोपी है उनकी रिहाई हो गई है, इसलिए किसान जो हैं काफी ज्यादा नाराज हैं। और दूसरी तरफ किसानों को लेकर चुनाव के दौरान भाजपा की तरफ से ये वादा भी किया गया था कि जो किसान मारे गए हैं उनको मुआवजा दिया जाएगा, सरकारी नौकरी दी जाएगी। उसके साथ ही कई तरीके की जो कोर्ट में जो केस है उसको चलाया जाएगा, दोषियों को नहीं बख्शा जाएगा, ये सब नहीं किया जा रहा है। इसे लेकर भी राकेश टिकैत काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं। लखीमपुर की सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत चुकी है, प्रचंड बहुमत मिल चुका है, तो क्या ये सारे मुद्दे जो चुनाव के पहले थे ये ख़त्म हो गए हैं? नहीं ख़त्म हुए हैं। ये राकेश टिकैत ने साबित कर दिया है कि बड़ी मुश्किल से भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव से पहले अपनी साख बचाने के लिए किसान आंदोलन को खत्म कराया था, लखीमपुर मामले को निपटाया था। उन्हीं मामलों को लेकर राकेश टिकैत फिर से सड़क पर उतर आए हैं और इस बार उन्होंने धरना स्थल पुलिस स्टेशन चुना है। वहां पर टेंट लगाया जा रहा है और अनिश्चित काल के लिए धरना दिया जाएगा। तो इस तरीके से राकेश टिकैत अपनी बात मनवाने के लिए फिर से अड़ गए हैं। चुनाव खत्म होते ही फिर से शुरू हो गया है किसान आंदोलन, जिससे भाजपाइयों के हाथ पैर फूल गए हैं। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और बने रहें online news india पर। धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।